Hey guys, welcome to my channel be natural Khushi. आज मैं आप लोग के साथ में शेयर करने वाली हूँ एक ऐसी डीआईवाई रेमेडी जिससे कि आप घर बैठे अपने बालों को बारगंडी कलर कर सकते हो। अगर आप चाहो तो अपने बालों में मैरून कलर या फिर ब्राउन कलर, जो भी कलर आप चाहते हो वो कलर आपको मिलेगा, बट आपको उसके लिए कुछ अलग-अलग तरीके का टिप्स यूज़ करना होगा और आपको अपने किचन से ही कुछ चीज़ें लेनी है, नेचुरल चीज़ें, ताकि ऐसा होता है अक्सर हमारे साथ कि हमारा उतना बजट नहीं होता कि हम पार्लर में जाके अपने बालों को कलर करवा पाएँ और अपने बालों का hair growth अच्छे से कर पाएँ, महंगा महंगा केमिकल वाली चीज़ें यूज़ कर पाएँ। जो लोग नहीं कर पाते अफोर्ड, वो लोग घर की चीज़ों को भी यूज़ करके अपने hair growth को बढ़ा सकते हैं। तो सबसे पहले हमने यहाँ पे लिया है करी पत्ता, मेथी दाना, लौंग, कॉफ़ी। ये स, ये जितनी भी चीज़ें हमने ली हैं ये इतनी ज़्यादा पावरफुल है कि आपका hair growth तो होना पक्का है और आपका हेयर लॉस भी बिल्कुल भी नहीं होगा। जो भी सर्दी का टाइम चल रहा है तो अगर आपके बालों में किसी तरह का सर्दी के वजह से डैंड्रफ वगैरह, खुजली वगैरह है, तो आपके ये जो करी पत्ता है वो आपके बालों से रिमूव करता है, आपका hair growth करता है, आपके बालों को वाइट हेयर की प्रॉब्लम से दूर करता है। फिर उसके बाद से हमने लिया है लौंग। लौंग आपके बालों को बड़ा घना, न, जो भी आपके बालों में गंजेपन की प्रॉब्लम है, डैंड्रफ की प्रॉब्लम है, ये सारी प्रॉब्लम को दूर करता है। हमने लिया है यहाँ पे मेथी दाना। मेथी दाना आपके बालों के लिए काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल होता है क्योंकि मेथी दाना से आपके बालों में नए बाल उगते हैं, बाल स्ट्रेट होते हैं, स्मूथ होते हैं। मेथी के बहुत सारे बेनिफिट होते हैं। फिर उसके बाद से हमने लिया है कॉफ़ी पाउडर। तो कॉफ़ी पाउडर आपको इसमें एक पैकेट डाल देना है अराउंड एक चम्मच के। फिर उसके बाद से आपको एक गिलास, बड़े गिलास से पानी डाल देना है। फिर इसको रख देना है आपको पकने के लिए। अब हम बात कर लेके लेते हैं कि इसको कौन-कौन यूज़ कर ले, कर सकता है। तो सबसे पहले हम बता दें आपको कि यहाँ पे छोटे बच्चे हों, बड़े हों, लेडीज़ हो, जेंट्स हो, कोई भी हो इसको यूज़ कर सकता है। इसको किसी का भी कोई भी साइड इफ़ेक्ट नहीं होगा। और यहाँ पे अगर आपके बाल बहुत ज़्यादा हेयर लॉस हो चुके हैं, आपके बालों में हेयर दिखने लगे हैं, बाल नहीं दिख रहे हैं, आपके बालों का hair growth रुक चुका है, आपके बाल बहुत ज़्यादा लंबे नहीं हैं, काले नहीं हैं, घने नहीं हैं, तो ये सारी प्रॉब्लम आपके बालों से चली जाएंगी और आपके बाल जो हैं वो पहले से ज़्यादा सुंदर, सॉफ्ट एंड लंबे, काले, घने हो जाएंगे। जिनके बालों में वाइट हेयर की प्रॉब्लम है वो इसको आयरन के बर्तन में तैयार करेंगे। इसको आपको उबालना है पाँच से सात मिनट या फिर दस मिनट, उससे ज़्यादा आपको नहीं उबालना है। मीडियम फ्लेम पे इसको पकाना है ताकि जितनी भी इसके इंग्रेडिएंट है वो सारी पानी में अच्छे से एब्जॉर्ब हो जाएं। एब्जॉर्ब होने के बाद से इसके जितने भी गुण रहेंगे वो आ जाएंगे। तो जब भी हम इसका अप्लाई करेंगे तो हमारे hair के लिए काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल होगा। तो हमारा यहाँ पे अच्छे से पक चुका है। जब भी आपका मेथी दबाने के बाद से फूट जाए ना तो आप समझ लेना कि आपका ये ये जो पानी है वो बनके तैयार हो चुका है। अब हम इसको छान लेंगे। छानने के बाद से आप इसको कैसे यूज़ कर सकते हो, किस तरीके से यूज़ कर सकते हो। तो फर्स्ट है, जो भी ऑयलिंग करना पसंद नहीं करते या फिर अगर मतलब कोई भी ताम झाम आप करना नहीं चाहते हो तो बस आपको आपको बालों में ऐसे डायरेक्टली इसको स्प्रे करके रख, लगाना है अपने बालों में या फिर कॉटन की हेल्प से। बस आपके बालों में शाइनिंग आएगा, hair growth होगा, आपके बालों में हेयर लॉस की प्रॉब्लम नहीं होगी, डैंड्रफ वगैरह भी नहीं होगी, किसी तरह का ईचिंग वगैरह नहीं होगा। सेकेंड हम बात कर लेते हैं ऑयलिंग की। हमारे बालों में ऑयलिंग की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है, क्योंकि अगर हम ऑयलिंग नहीं करेंगे तो हमारे बाल जो हैं वो अच्छे से, जैसा कि हमें पोषण मिलेगा ही नहीं, क्योंकि अंदर तक मजबूती चाहिए हमें। हमारे बाल जो हैं वो अंदर से उगते हैं, ऊपर से नहीं उगते। तो इसके लिए हमें ऑयलिंग भी करना ज़्यादा ज़रूरी है, हमें रिलैक्स भी फील होता है। तो इसको आप नाइट में लगाइए और एक चम्मच कोकोनट ऑयल इसमें डालिए, इसको अच्छे से मिक्स कीजिए। मिक्स करने के बाद से एक स्प्रे वाले बॉटल में भर के रख लीजिए और इसको नाइट में लगा लीजिए, सुबह में धो लीजिए। जितने भी वाइट हेयर की प्रॉब्लम रहेगी वो वाइट हेयर की प्रॉब्लम आपकी चली जाएगी। और सर्दी के टाइम में अगर आपके बालों में डैंड्रफ हो गया है तो डैंड्रफ भी आपके बालों से चले जाएगा। और अगर आपके बालों में किसी तरह का कोई भी इन्फेक्शन वगैरह है वो भी आपके बालों से चला जाएगा। फिर आपको करना है शैम्पू। शैम्पू आपको कैसे करना है ताकि आपके बाल जो हैं वो शाइनिंग रहें, स्मूथनिंग रहें, आपके बाल स्ट्रेट रहें, देखने में ऐसा लगे कि हाँ मेरे बाल टूटते नहीं हैं, झड़ते नहीं हैं और काफ़ी अच्छा दिखता है ना। जब भी बाल सुंदर रहते हैं तो काफ़ी फेस अट्रैक्टिव लगता है। तो इसके लिए आप इसको बनाइए। फिर आपको लेना है एक शैम्पू। कोई भी आप शैम्पू ले लीजिए, ऐसा नहीं कि जो हमने लिया आपको भी वही लेना है। आप कोई भी शैम्पू ले लीजिए। इस पानी को जो आपने तैयार करके रखा है उसमें आप एक शैम्पू ऐड कीजिए। आप पानी की क्वांटिटी कम या ज़्यादा कर सकते हो। उसके बाद से इसको डाल के इसमें अच्छे से मिक्स कर दीजिए। मिक्स करने के बाद से इसका कलर जो है थोड़ा सा चेंज हो जाएगा। फिर उसके बाद से जिनके बालों में बहुत ज़्यादा ऑयलपन की प्रॉब्लम होती है, होता है किसी किसी के बालों में, अगर आपने शैम्पू किया है, आज शैम्पू किया, दूसरे दिन के बाद से आपके बालों में ऑयलपन आ जाता है बहुत जल्दी से, तो उस प्रॉब्लम में आपको क्या करना है, आपको लेना है लेमन। जब भी आप ऑयलिंग कर रहे हो उस ऑयलिंग में ही आपको उसमें डालना है लेमन। लेमन आपको आधे चम्मच से भी कम डालना है, बहुत ज़्यादा क्वांटिटी नहीं डालना है, क्योंकि लेमन जो होता है आपको आपके हेयर से जितने भी प्रॉब्लम होते हैं वो निकालता है और आपके ऑयलपन को ये ख़त्म करता है। तो हमने ये ऑयलिंग भी बता दिया, शैम्पू भी बता दिया, आप सब यूज़ कीजिएगा तभी आपको इसका अच्छा सा बेनिफिट मिलेगा। आपको वीक में दो से तीन बार यूज़ करना है, रेगुलरली दो से तीन महीने तक यूज़ कीजिए। फिर उसके बाद देखिएगा कि आपसे सब लोग पूछेंगे कि आप लोग क्या लगाते हो कि आपके बाल ऐसे दिखते हैं। इसको स्प्रे वाले बॉटल में भर के रख लीजिए एक से दो हफ्ते के लिए, इससे ज़्यादा मत रखिए। फिर ताज़ा बनाइए और फिर ताज़ा बना के लगाइए। अब हम चलते हैं हमारे अगली रेमेडी की तरफ। तो हमें लेना है यहाँ पे इंडिगो पाउडर। इंडिगो पाउडर इसलिए ताकि आपके बालों में डार्क कलर आए, काफ़ी अच्छा सा कलर देखने के लिए मिले। इंडिगो पाउडर आपको लेना है दो चम्मच। फिर उसके बाद से आपको लेना है हीना पाउडर। हीना मेहंदी ले लीजिए, नीपुर मेहंदी ले लीजिए, निशा मेहंदी ले लीजिए, जो आपके पास अवेलेबल है आप वो ले लीजिए। मेरे पास हीना है क्योंकि मैं हीना का ज़्यादा अप्लाई करती हूँ। इसमें आंवला सिकाकाई पहले से अवेलेबल होता है तो हमें यूज़ कर उसको ऐड करने का ज़रूरत नहीं होता है, तो इसको हमने यूज़ किया है। आप लोग भी एक बार यूज़ करके देखिए, काफ़ी अच्छा सा इसका रिज़ल्ट मिलता है। ये मीशो पे भी अवेलेबल है, आप कहीं से भी इसको परचेज़ कर सकते हो। थर्ड चीज़ है वो है हमारा ऑरेंज पील पाउडर। ये जो होता है आपके बालों के लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होता है, आपके बालों के वाइट हेयर की प्रॉब्लम को दूर करता है, शाइनिंग लाता है, स्मूथ बनाता है, आपके बालों का hair growth करता है, काफ़ी हद तक ये आपके हेयर को अच्छा करता है। फिर उसके बाद से हमने लिया यहाँ पे दही। दही आपके बालों में हेयर फॉल को कंट्रोल करता है, डैंड्रफ को कंट्रोल करता है और आपके बालों में स्ट्रेट करने की का भी वर्क करता है और आपके बालों का जो भी हेयर केयर रूटीन बिगड़ गया है वो उसको सही भी करता है। तो आपके बालों में इसके लिए इसको ऐड करना ताकि सर्दी का टाइम है, आपके बाल जो हैं वो मेहंदी की वजह से ड्राई ना हो, इसके लिए आपको यहाँ पे दही का ऐड करना है दो चम्मच। अब जिनको बारगंडी कलर चाहिए वो यहाँ पे चुकंदर का जूस ले लेंगे चार से पाँच चम्मच, बहुत ज़्यादा नहीं लेना है। फिर उसके बाद से आप इसको इसमें डाल दीजिएगा, डाल के इसको अच्छे से मिक्स कर दीजिए। मिक्स करते रहिए, जब ये इतना मिक्स हो जाए फिर उसके बाद से जो आपने पानी बना के तैयार किया था उस पानी को आप इसमें थोड़ा-थोड़ा डाल के मिक्स कीजिए। पूरा चुकंदर के जूस से हमें ऐड नहीं करना है इसमें। फिर ऐड हो, जब ये हमारा मिक्स हो जाएगा तो कुछ कलर इस तरीके से दिखेगा और आपको इसको ओवरनाइट के लिए रखना है। जिनके बालों में वाइट हेयर की प्रॉब्लम है वो यहाँ पे आयरन के बर्तन में तैयार करेंगे। जिनके, जिनको ब्राउन कलर चाहिए वो यहाँ पे चुकंदर के जूस को यूज़ बिल्कुल भी ना करें।
ताकि चुकंदर के जूस से बारगंडी कलर मिलता है। जिनको ब्राउन कलर चाहिए वो भी यहाँ पे चुकंदर के जूस का यूज नहीं ऐड करेंगे। उसमें कॉफ़ी दो चम्मच और डाल दीजिएगा ताकि आपके का बालों में काफ़ी अच्छा सा ब्राउन कलर देखने के लिए मिले। सो, यहाँ पे आप देख सकते हो मैंने मेरे हाथों को तुरंत से टेप किया और तुरंत से निकाला तो कितना ज़्यादा प्यारा सा कलर आया। सो, सोच सकते हो आपके भी बालों में कैसा कलर आएगा। अब हमें लगाना कैसे है, आप अपने बालों को अच्छे से साफ़ कर लीजिए, ऑयलिंग वगैरह नहीं होना चाहिए। बालों को पार्टीशन करके अच्छे से ऊपर से लेके नीचे तक लेयर बाय लेयर लगा लीजिए, एक जूड़ा बना लीजिए। उसके बाद दो से तीन घंटे के लिए छोड़ दीजिए। जब ये सूख जाए फिर उसके बाद से सादे पानी से धो लीजिए। नाइट में आपको अच्छे से हैवी ऑयलिंग करना है। हैवी ऑयलिंग करने से क्या होता है कि आपके बालों में जो कलर है वो लॉक हो जाता है। शैम्पू करने के बाद से आपके बालों से कलर निकलेगा नहीं और आपके बाल अच्छे दिखेंगे। और सुबह आप अपने बालों को शैम्पू से धो लीजिए। I hope कि।